हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम जो टॉपिक पढ़ेंगे उसका नाम है Cerebrovascular Accident, जिसको शॉर्ट में कहा जाता है CVA, और इसको एक अदर नाम से भी बोला जाता है Brain stroke. ओके, सो ये हमका हमारा आज का टॉपिक है। तो इसकी डेफिनेशन की बात करें कि CVA कंडीशन होती क्या है, तो CVA और स्ट्रोक इज़ द इंफ्रैक्शन, यानी कि CVA एक ऐसी कंडीशन है जिसमें इंफ्रैक्शन होता है। और कहाँ होता है इंफ्रैक्शन? ब्रेन टिश्यूज़ में। ठीक है, इंफ्रैक्शन का मतलब क्या होता है कि ब्रेन टिश्यूज़ जो होते हैं उनकी डेथ होने लग जाती है। ओके, सो CVA और स्ट्रोक इज द इंफ्रैक्शन या death of brain tissues of a specific portion of the brain due to insufficient blood supply. जो ब्रेन की टिश्यूज़ की जो डेथ हो रही है, ठीक है, और वो कहाँ हो रही है? कोई स्पेसिफिक पोर्शन में, ब्रेन के किसी स्पेसिफिक पोर्शन में हो रही है। कहने का मतलब ये है कि कंप्लीट ब्रेन अफेक्ट नहीं होता है। मान लो ब्रेन की जो ब्लड सप्लाई होती है वो बहुत रिच होती है, ठीक है, तो कोई एक पार्टिकुलर अगर कोई ब्लड वेसल ब्लॉक हो जाए ब्रेन की, ठीक है, तो वहाँ जो वो ब्लड आर्टरी जिस पार्ट को सप्लाई कर रही है, ठीक है, तो ब्लॉकेज की वजह से क्या होगा, वो पार्टिकुलर एरिया को प्रॉपरली ब्लड नहीं मिल पाएगा। फॉर एग्जांपल जैसे ये टेम्पोरल लोब है, ओके, सो इसको जो ब्लड आर्टरी जो सप्लाई करती है ब्लड, अगर मान लो इसमें ब्लॉकेज हो गया तो क्या होगा कि जो टेम्पोरल लोब का जो पार्टिकुलर पार्ट है उसको प्रॉपरली ब्लड सप्लाई नहीं मिल पाएगी, ठीक है, तो उस वजह से वहाँ क्या होगा, यहाँ के ब्रेन टिश्यूज़ की डेथ होने लग जाएगी। तो इस कंडीशन को क्या बोलेंगे, CVA और brain stroke. Okay, next point है, it is the third most common cause of death after myocardial infarction and cancer. जो CVA की कंडीशन है ये थर्ड मोस्ट कॉमन कॉज है डेथ की आफ्टर एमआई एंड कैंसर। ये दोनों बीमारियों के बाद तीसरे नंबर पे आती है CVA, जिसकी वजह से लोगों की सबसे ज़्यादा मीन्स कंडीशंस होती है। नेक्स्ट अब बात करें इसके बाद इसके क्लासिफिकेशन की, तो इसका जो क्लासिफिकेशन है इसको इसके कॉजेस के बेस पे क्लासीफाई किया गया है। तो जो CVA की कंडीशन होती है ये दो टाइप की होती है, Ischemic Stroke और दूसरा है Haemorrhagic stroke. तो सबसे पहले अपन बात करते हैं Ischemic Stroke की।
तो ये क्या होता है, it cause by interruption of blood supply to the brain. जो Ischemic Stroke जो हो रहा है इस्चीमिया की वजह से, वो क्यों हो रहा है? Blood supply की कमी की वजह से। किसी वहाँ पे पार्टिकुलर एरिया में या ब्लड वेसल में अगर ऑब्स्ट्रक्शन हो गया और उस वजह से अगर वहाँ पे blood supply बंद हो रही है, इंटरप्ट हो रही है, तो उसको तो क्या बोलेंगे? Ischemic stroke. ओके, अब जो Ischemic Stroke होता है इसके causes की बात कर लेते हैं कि किस वजह से वहाँ blood supply ब्लॉक होती है। तो यहाँ पे दो causes है, cerebral thrombosis and cerebral embolism. अब आपको ये पता तो होगा कि थ्रोम्बस और एम्बोलाई दोनों में डिफरेंस क्या होता है, बता देता हूँ फिर भी। जैसे ये एक ब्लड वेसल है, तो यहाँ पे अगर एक जगह पे पार्टिकुलर एरिया पे ये एक यहाँ पे क्लोट बन चुका है, ठीक है, यहाँ पे ये एग्रीगेट हो रखा है, जमा हो रखा है, जो एथेरोस्क्लेरोसिस की कंडीशन होती है उसमें क्या होता है कि जो फैटी सबस्टेंसेस वगैरह होते हैं, कोलेस्ट्रॉल होता है और भी ब्लड कंपोनेंट्स होते हैं, वो क्या होते हैं कि जो ब्लड वेसल की वाल है उसमें आके जमा होने लग जाते हैं और जैसे जैसे वो जमा होते हैं तो यहाँ क्या फॉर्म होता है, क्लोट। तो अगर ये क्लोट एक ही जगह पे प्रेजेंट है तो इसको तो बोलेंगे थ्रोम्बोसिस। ओके, अब जो ये थ्रोम्बोसिस या जो क्लोट है ये यहाँ से मतलब यहाँ से पील ऑफ हो जाए, मतलब यहाँ से हट जाए, रिमूव हो जाए, ठीक है, और रिमूव होने के बाद ये इस ब्लड आर्टरी में ट्रेवल करने लग जाए और ट्रेवल करते करते ये एक ऐसी जगह पहुंच जाए कैपिलरी में, लाइक यहाँ पे जो ये कैपिलरी इसका साइज क्या है, कम है, तो ये क्या करेगा, ये क्लोट यहाँ आगे जाके इस एरिया को ब्लॉक कर देगा। क्यों कर देगा? क्योंकि इसका साइज बड़ा है और यहाँ पे कैपिलरी का साइज छोटा है, ठीक है। तो ये जो मीन्स एक जगह पे प्रेजेंट है क्लोट उसको तो बोलते हैं थ्रोम्बोस, थ्रोम्बस, और वो ही क्लोट अगर ब्लड आर्टरी में मूव कर रहा है आगे और किसी छोटी कैपिलरी को आगे जाके ब्लॉक कर रहा है, ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, जो मूव कर रही है, ट्रेवल कर रही है, इसको बोलते हैं एम्बोलाई। ओके, सो यहाँ पे जो causes है Ischemic Stroke की, एक तो है सेरिब्रल थ्रोम्बोसिस। इस कंडीशन में क्या होता है कि जो एक पार्टिकुलर ब्लड वेसल है जो ब्रेन को blood supply प्रोवाइड कर रही है, उसमें अगर एक क्लोट बन गया यहाँ पे, ठीक है, जैसे यहाँ पे क्लोट बन गया और ये यहाँ पे प्रेजेंट है, तो उसको तो क्या बोलेंगे, सेरिब्रल थ्रोम्बोसिस। अब सेरिब्रल एम्बोलिज्म क्या होगा कि बॉडी के किसी अदर पार्ट से एक क्लोट आया, ठीक है, मान लो बॉडी किसी अदर पार्ट में क्लोट बना, वो वहाँ से मूव करके कहाँ रीच कर गया, ब्रेन में, और वहाँ पे जाके जो उसकी कैपिलरी या जो ब्लड वेसल थी, ठीक है, उसको जाके इसने ब्लॉक कर दिया, ठीक है, तो उसको बोलेंगे सेरिब्रल एम्बोलिज्म। इन दोनों में यही डिफरेंस है। तो ये causes हो गए Ischemic Stroke की। Ischemic Stroke क्या होता है, जिसमें blood supply इंटरप्ट होने की वजह से, ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से अगर स्ट्रोक की कंडीशन हो रही है, टिश्यूज़ की डेथ हो रही है, तो उसको क्या बोलेंगे, Ischemic stroke.
सेकंड वन है इसके बाद अब टाइप Haemorrhagic stroke. ये क्या होता है? हेमरेज का मतलब क्या होता है कि जब कोई इंजरी हो जाए, ठीक है, कोई ब्लड वेसल रप्चर हो जाए, ठीक है, तो उस वजह से अगर ब्लड का लॉस हो रहा है तो उसको बोलते हैं हेमरेज। तो इसको क्या, इसकी पढ़ लेते हैं definition. Cerebral haemorrhage means bleeding in brain, ठीक है। सेरिब्रल हेमरेज का मतलब क्या होगा? ब्रेन के अंदर ब्लीडिंग होना। और क्यों होएगी? It occurs due to rupture of cerebral artery in conditions like hypertension. अब मैंने जैसा आपको बताया कि अगर कोई ब्लड वेसल रप्चर हो जाए, ठीक है, तो यहाँ पे जो सेरिब्रल आर्टरी है वो अगर रप्चर हो जाए और वहाँ ब्लीडिंग होने लग जाए तो उस वजह से स्ट्रोक हो सकता है। तो वो कंडीशंस क्या-क्या होंगी जिसमें एक आर्टरी रप्चर हो सकती है? तो एक तो हाइपरटेंशन, जिसमें ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तो रप्चर हो सकती है। दूसरा इंजरी, ठीक है, इंजरी की वजह से भी क्या होगा कि ब्लड वेसल रप्चर हो सकती है। तो अगर यहाँ पे ब्लड वेसल रप्चर हो जाएगी तो ब्लीडिंग होएगी, टिश्यूज़ को प्रॉपर ब्लड नहीं मिल पाएगा, तो उसको क्या बोलेंगे? Haemorrhagic stroke. ओके, सो ये बात हो गई Brain stroke के दो Types की, Ischemic stroke and haemorrhagic stroke. अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। तो about 87% of stroke are ischemic. जो सत्तासी परसेंट केसेस जो देखने को मिलते हैं स्ट्रोक के, वो किसकी वजह से होते हैं? इस्चीमिया की वजह से होते हैं, यानी कि blood supply के ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से होते हैं। ओके, नेक्स्ट वन है इसके बाद इसके रिस्क फैक्टर्स। तो फर्स्ट वन है इसमें हाइपरटेंशन। अगर ब्लड प्रेशर लंबे टाइम तक ज़्यादा रहेगा तो क्या करेगा? ब्लड वेसल्स को नुकसान पहुंचाएगा। नेक्स्ट वन है ओबेसिटी। कोई पर्सन ओबेज है तो उनमें क्या होगा? बैड कोलेस्ट्रॉल वगैरह, लिपिड्स, इनका लेवल क्या होगा? बढ़ा हुआ रहेगा, तो उसमें बहुत मोस्ट कॉमन चांस होंगे। नेक्स्ट है स्मोकिंग। जो स्मोकिंग करते हैं पर्सन, तो जो स्मोक होती है उसमें जो होते हैं केमिकल्स होते हैं, वो क्या करते हैं? ब्लड वेसल्स को नुकसान पहुंचाते हैं, उनकी वाल को डैमेज करते हैं। इसलिए स्मोकिंग करने वालों को जो कार्डियक प्रॉब्लम्स ये स्ट्रोक वाली प्रॉब्लम्स बहुत देखने को मिलती है, कैंसर भी। नेक्स्ट है स्ट्रेस। कोई पर्सन ज़्यादा स्ट्रेस लेता है तो उसमें भी ब्लड वेसल्स डैमेज हो सकती है, स्ट्रोक आ सकता है। ओके, क्यों होता है ऐसा? क्योंकि जब पर्सन स्ट्रेस लेता है, ठीक है, तो एक तो कोर्टिसोल हार्मोन एक्टिवेट होता है और वो क्या करता है? हाइपरटेंशन कंडीशन करता है। दूसरा एक प्रोटीन भी प्रेजेंट होता है ब्लड वेसल्स में, स्ट्रेस लेने की वजह से वो एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है, और वो भी ब्लड वेसल्स को नुकसान पहुंचाता है। नेक्स्ट वन है इंक्रीज कोलेस्ट्रॉल लेवल। जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है, लो डेंसिटी लो डेंसिटी लिपोपॉलीसेकेराइड्स वगैरह, ये भी क्या करते हैं? ब्लड वेसल को नुकसान पहुंचाते हैं। ओके, नेक्स्ट वन है, इसके बाद अब इसके साइन एंड सिम्टम्स की बात करें तो फर्स्ट पॉइंट है इसमें sign and symptoms of CVA depends on which brain lobe affect. अब यहाँ पे जो लक्षण जो देखने को मिलेंगे वो डिपेंड करेंगे कि ब्रेन की कौन सी लोब या कौन सा पार्ट अफेक्ट हो रहा है। तो इसका एग्जाम्पल की बात करें, लाइक अगर फ्रंटल लोब अफेक्ट हो रही है, जैसा मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बताया था, फ्रंटल लोब जो होती है इसमें कौन-कौन से एरियाज पाए जाते हैं, तो कॉग्निटिव फंक्शन एरियाज पर प्रेजेंट होते हैं, दूसरा एक ब्रोकाज एरिया भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो अगर फ्रंटल लोब अफेक्ट हो रही है तो यहाँ पे एक तो ब्रोकाज एरिया अफेक्ट होगा, ठीक है, और ब्रोकाज एरिया किस में काम करता है, स्पीकिंग में काम करता है। तो यहाँ पे अगर ब्रोकाज एरिया अफेक्ट होगा तो पर्सन को बोलने में दिक्कत होगी, ठीक है। दूसरा कॉग्निटिव फंक्शंस भी अफेक्ट होंगे, लाइक थिंकिंग, टॉकिंग, लर्निंग, ये सब क्या कॉग्निटिव फंक्शंस है, तो ये भी अफेक्ट होंगे, ओके, फ्रंटल लोब अफेक्ट होगी तो। नेक्स्ट वन है अगर ऑक्सीपिटल लोब अफेक्ट होगी तो पर्सन में विजुअल इम्पेयरमेंट देखने को मिलेंगे, क्योंकि ऑक्सीपिटल लोब में विजुअल एरिया प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट वन है early signs of stroke are facial muscle weakness, arm weakness and difficulty in speech. अब अगर बात करें कि शुरुआती लक्षण जो देखने को मिलता है, अगर कोई पर्सन में स्ट्रोक की प्रॉब्लम है या डेवलप हो रही है तो उसमें शुरुआती जो स्टार्टिंग में जो साइन देखने को मिलेंगे वो कौन-कौन से होंगे। एक तो फेशियल मसल्स में वीकनेस रहेगी, पर्सन का जो फेस होगा उसमें कमजोरी रहेगी, ठीक है। दूसरा आर्म वीकनेस रहेगी, हाथों में भी वीकनेस रहेगी। और third one difficulty in speech, यानी पर्सन को बोलने में दिक्कत होगी। तो ये अर्ली साइन है जिससे स्ट्रोक को आइडेंटिफाई किया जा सकता है। अब इसके बाद और यहाँ पे कुछ साइन एंड सिम्टम देखने को मिलेंगे। लाइक फर्स्ट वन है इरेगुलर रेस्पिरेशन, पर्सन की जो रेस्पिरेशन होगी वो इरेगुलर रहेगी, या तो जल्द मतलब यहाँ पे ब्रेडिपनिया भी हो सकता है, टेकीपनिया भी हो सकता है, पर मोस्टली टेकीपनिया रहेगा क्योंकि बॉडी को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी ब्रेन को मोस्टली, ठीक है। तो उस वजह से क्या होगा, रेस्पिरेटरी रेट बढ़ जाएगी, इरेगुलर हो जाएगी। नेक्स्ट वन है नमनेस यहाँ पे रहेगी, मतलब सुन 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 रहेगी, मतलब सूनापन रहेगा पैरों में, हाथों में। क्यों रहेगा? क्योंकि ब्रेन अफेक्ट है, ओके। नेक्स्ट वन हेडेक की कंडीशन रहेगी, क्यों रहेगी? क्योंकि ब्रेन में प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा, अगर ब्लीडिंग हो रही है ब्रेन में हेमरेज की वजह से या ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से प्रॉब्लम है तो वहाँ पे हेवीनेस रहेगी। नेक्स्ट वन है नोजिया एंड वोमिटिंग भी यहाँ पे प्रेजेंट रहेंगे। नेक्स्ट वन है एग्नोसिया, इसकी स्पेलिंग ये होगी A G N O S I A. Agnosia का मतलब क्या होता है कि एक पर्सन को अगर ये प्रेजेंट रहेगा एग्नोसिया तो पर्सन किसी भी चीज़ को पहचान नहीं पाएगा, ठीक है, किसी ऑब्जेक्ट को भी वो पहचान नहीं पाएगा, किसी पर्सन को भी पहचान नहीं पाएगा, तो उसके लिए टर्म यूज़ होता है एग्नोसिया।
नेक्स्ट वन है डिसआर्थरिया। डिसआर्थरिया की कंडीशन क्या होती है कि मोटर, ये एक मोटर स्पीच डिसऑर्डर होता है। इसमें क्या होता है कि पर्सन की जो मसल्स बोलने में हेल्प करती है, ठीक है, वो मसल्स में क्या होती है, वीकनेस हो जाती है, डिसफंक्शन हो जाती है, तो उस टर्म को बोलते हैं डिसआर्थरिया। इस वजह से पर्सन बोल नहीं पाता है। नेक्स्ट वन है एफेजिया। इसका मतलब है इनेबिलिटी इन स्पीकिंग। अगर ब्रोकाज एरिया अफेक्ट हो रहा है तो उस वजह से क्या होगा, पर्सन बिल्कुल ही बोल नहीं पाएगा, ठीक है, पर्सन को बिल्कुल मतलब वो उसका ब्रेन काम नहीं करेगा, तो उसके लिए टर्म यूज़ होगा एफेजिया। या डिसआर्थरिया तो क्यों यूज़ आ रहा है, जो स्पीच मोटार स्पीच डिसऑर्डर है ये, मतलब जो मसल्स हेल्प हो रही है स्पीच में वो उसमें प्रॉब्लम हो रही है। और एफेजिया क्यों हो रहा है, जो ब्रोकाज एरिया अफेक्ट हो रहा है, जो नर्व नर्वस सिस्टम अफेक्ट हो रहा है, उस वजह से अगर बोल नहीं पा रहा है तो उसको बोलेंगे एफेजिया। नेक्स्ट वन है हेमीप्लेजिया। हेमीप्लेजिया क्या होता है, वन साइडेड पैरालिसिस, यानी पर्सन की हाफ साइड जो होगी बॉडी की वो पैरालिसिस हो जाएगी। नेक्स्ट वन है नेक स्टिफनेस, यानी पर्सन की जो नेक है उसमें स्टिफनेस हो जाएगी, इसको न्यूकल रिजिडिटी भी बोलते हैं, जो मेनिंजाइटिस में भी देखने को मिलती है। नेक्स्ट वन है डिसओरिएंटेशन, पर्सन को ओरिएंटेशन नहीं रहेगा, टाइम का, डे का, इन सब का ओरिएंटेशन नहीं रहेगा। नेक्स्ट वन है डिसफेजिया, डिफिकल्टी इन स्वालोइंग, जो मसल्स है उनमें वीकनेस की वजह से पर्सन को कुछ भी स्वालो करने में परेशानी होगी। ओके, सो ये बात हो गई इसके साइन एंड सिम्टम्स की। नेक्स्ट है इसके बाद डायग्नोस्टिक इवालुएशन। तो इसमें सबसे पहले पर्सन की हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे, present history, past history, family and medical history. Next one physical examination करेंगे, जिसमें पर्सन के जो है हम साइन एसेस करेंगे, ठीक है, ओस्कल्टेशन जो करके, परक्यूशन, पाल्पिटेशन वगैरह करके, ठीक है। नेक्स्ट वन न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, तो इसमें जो ग्लास Glasgow coma scale है उससे हम डायग्नोस करेंगे, ठीक है। उस जो मैंने आपको प्रीवियसली ये टॉपिक बताया भी था Glasgow coma scale, इसका यूज़ क्यों करते हैं पर्सन की न्यूरोलॉजिकल कंडीशन को एसेस करने में। दूसरा कॉन्शियसनेस लेवल को एसेस करने में। ओके, तो यहाँ पे ये जो टूल है इसके लिए ये काम आएगा। नेक्स्ट वन है एंजियोग्राफी, जो विजुअलाइजेशन करेंगे ब्लड वेसल्स का तो उसमें ऑब्स्ट्रक्शन का पता चल जाएगा, तो उस प्रोसेस को बोलते हैं एंजियोग्राफी। नेक्स्ट वन है सीटी स्कैन और एमआरआई, इनसे भी ब्रेन की प्रॉब्लम का आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है ब्लड टेस्ट करेंगे like cholesterol level, LDL and HDL. यहाँ पे ब्लड टेस्ट करेंगे, उसमें कोलेस्ट्रॉल का लेवल एसेस करेंगे, एलडीएल और एचडीएल का लेवल भी एसेस करेंगे। तो यहाँ पे कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ा हुआ मिलेगा, दूसरा एलडीएल का लेवल भी बढ़ा हुआ मिलेगा। नेक्स्ट वन है कंप्लीट ब्लड काउंट, तो इसमें प्लेटलेट्स का लेवल बढ़ा हुआ मिलेगा और हीमेटोक्रीट भी यहाँ पे इंक्रीज मिल सकता है। ओके, नेक्स्ट अब बात करें इसके बाद डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन के बाद, तो इसका Management की बात करें तो इसमें फर्स्ट वन है मेडिकल Management. क्या करेंगे इसका CVA का, तो इसमें फर्स्ट वन है थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट्स, ठीक है। यहाँ पे दो ड्रग्स आती है, एक तो है थ्रोम्बोलाइटिक्स और एक है एंटीकोगुलेंट्स। इन दोनों में डिफरेंस आपको पता होगा। थ्रोम्बोलाइटिक्स ड्रग्स क्या करती हैं, जो पहले से क्लोट बने हुए हैं उनको तोड़ने का काम करती है, और जो एंटीकोगुलेंट ड्रग्स होती हैं ये क्या करती हैं कि आगे फ्यूचर में अगर कोई क्लोट बनने वाला है तो उसको बनने से रोकती है। ओके, सो फर्स्ट वन अपन बात करें थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट्स की, तो the thrombolytic agents use for CVA is recombinant tissue plasminogen activator. यहाँ पे जो CVA की कंडीशन है उसके लिए जो थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट यूज होता है उसका नाम है रिकॉम्बिनेंट टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर। ये एक एंजाइम होता है जो क्या करता है, प्लाज्मिनोजन को प्लाज्मिन में कन्वर्ट करता है। ओके, ठीक है, ये क्या करता है, प्लाज्मिनोजन को प्लाज्मिन में कन्वर्ट करता है, ब्लड clots को तोड़ने का काम करता है। ठीक है, तो थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट्स क्या करते हैं, जो ब्लड clots बने हुए उनको तोड़ने का काम करते हैं। और इसमें कौन सी ड्रग यूज होती है, जो एंजाइम यूज होता है, recombinant tissue plasminogen activator. Next one है Anticoagulant drugs. तो यहाँ पे Heparin एंड Warfarin ड्रग्स आती है। ठीक है, एंटीकोगुलेंट्स में जो क्या करती है, prevent further formation of thrombus and maintain blood supply. आगे अगर कोई थ्रोम्बस या क्लोट बनने वाला है तो उसको बनने से ये रोकती है। नेक्स्ट वन है इसके बाद Anti platelets ड्रग्स। तो ये क्या करती है, इसमें Aspirin ड्रग है जो प्लेटलेट्स के एग्रीगेशन को रोकती है। ओके, प्लेटलेट्स अगर एग्रीगेट नहीं होगी तो वहाँ पे ब्लड क्लोटिंग नहीं होगी। ओके, नेक्स्ट वन है इसके बाद मेडिकल में डायूरेटिक्स। डायूरेटिक्स क्या करती हैं कि अगर फ्लूइड का एक्यूमुलेशन ज़्यादा हो रखा है बॉडी में या ब्रेन में जो प्रेशर इंक्रीज हो रखा है, सीएसएफ अगर ब्लॉक हो गया वहाँ पे या हेमरेज की वजह से ब्लड जमा हो गया, तो उसको रिमूव करने के लिए क्या करेंगे, डायूरेटिक्स देंगे। और डायूरेटिक्स कौन सी, मेनिनटोल यहाँ पे देंगे। ठीक है, क्यों देंगे, इंट्राक्रेनियल प्रेशर को डिक्रीज करने के लिए, कम करने के लिए। ओके, सो ये बात हो गई इसके सर्जी सॉरी मेडिकल Management की। अब बात करते हैं इसके सर्जिकल Management की। तो surgery is done in haemorrhage condition in which rupture artery is repair and remove blood clots. यहाँ पे जो Surgery करेंगे उसका गोल क्या होगा कि अगर हेमरेजिक कंडीशन है, ठीक है, हेमरेज हो रखा है, ब्लड सब वेसल रप्चर हो रखी है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, उस rupture artery को रिपेयर करेंगे। ओके, और जो ब्लड क्लोट वहाँ बने हुए हैं उनको रिमूव करेंगे। ओके, Surgery का मेन गोल क्या है कि जो आर्टरी रप्चर हो रखी है उसको रिपेयर करना है और जो क्लोट बन रखे हैं उनको रिमूव करना है। ओके, तो ये बात हो गई इसके सर्जिकल Management की। अब बात करते हैं इसके Nursing Management की। तो यहाँ पे चार डायग्नोसिस है। फर्स्ट डायग्नोसिस है यहाँ इनइफेक्टिव सेरिब्रल टिश्यू परफ्यूजन।
क्यों हो रहा है यहाँ पे? जो टिश्यू, जो ब्रेन टिश्यूज़ है उन पे प्रॉपरली blood supply नहीं मिल पा रही है, सेरिब्रल टिश्यू परफ्यूजन इनफेक्टिव है, इम्प्रॉपर है, ठीक है। क्यों है? ब्लड फ्लो की इंटरप्शन की वजह से, blood supply की कमी की वजह से। तो ये एक डायग्नोसिस हो गया। सेकंड डायग्नोसिस है impaired physical mobility related to neuromuscular impairment. यहाँ पे अगर ब्रेन अफेक्ट है तो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन जो है वो भी अफेक्ट होगा, जिस वजह से क्या होगा, पर्सन की जो फिजिकल मोबिलिटी है, जो मूवमेंट्स है वो इम्प्रॉपर रहेंगे, इम्पेयर रहेंगे। ओके, तो ये एक और डायग्नोसिस हो गया। थर्ड वन है impair verbal communication related to loss of facial muscle tone. यहाँ पे पर्सन को बोलने में भी दिक्कत होगी, जैसा मैंने आपको बताया था सिम्टम्स में डिसआर्थरिया एंड लाइक सिम्टम देखने को मिलेंगे। वो क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि जो फेशियल मसल्स है उनमें वीकनेस हो रखी है, ठीक है। तो यहाँ पे इम्पेयर हो रहे हैं वर्बल कम्युनिकेशन, ये हो गया एक और डायग्नोसिस। और लास्ट वन है knowledge deficit related to disease condition and treatment. यहाँ पे जो पेशेंट आएगा, जो फैमिली मेम्बर्स आएंगे, उनको नॉलेज प्रॉपरली नहीं रहेगी डिजीज से रिलेटेड, ठीक है। तो ये भी एक डायग्नोसिस हो गया। अब यहाँ पे अपन इनकी इंटरवेंशंस की बात करें तो फर्स्ट वन है assess the changes in neurological status. अब सबसे पहले जो स्ट्रोक यहाँ पे होगा पर्सन को, उस वजह से क्या होगा, पर्सन का न्यूरोलॉजिकल स्टेटस चेंज होगा, ठीक है, उसमें बदलाव, ब्रेन की एक्टिविटी में बदलाव आएंगे, तो उसको सबसे पहले एसेस करना है। ओके, नेक्स्ट वन है elevate head of patient thirty degree. जो पर्सन का हेड है उसको एलिवेट करके रखना है, नीचे जो है पिल्लो वगैरह लगाने, ऐसा क्यों करना है? ताकि प्रॉपर ऑक्सीजन मिले और जो स्वेलिंग हो रखी है, जो प्रेशर इंक्रीज हो रखा है ब्रेन में, वो रिलीव हो। ओके, नेक्स्ट वन है advice to rest, proper rest करने को बोलना है ताकि ऑक्सीजन की डिमांड यहाँ पे कम हो। नेक्स्ट वन है मेंटेन ऑक्सीजन स्टेटस। अब यहाँ पे जो ऑक्सीजन की कमी हो रखी है उसको मेंटेन करके रखना है, ऑक्सीजन बाहर से प्रोवाइड भी करेंगे। नेक्स्ट वन है perform gas sorry perform GCS monitoring as order. जो न्यूरोलॉजिकल स्टेटस एसेस करेंगे उसको कैसे एसेस करेंगे? Glasgow coma scale के थ्रू। ओके, जिसमें तीन रिस्पॉन्स होते हैं, eye response, verbal response and motor response. Next one है एसेस वाइटल साइंस, पर्सन के वाइटल साइन एसेस करने हैं। Next one change position frequently two hourly. Person जो है उसकी पोजीशन को हर दो आवर में चेंज करते रहना है। अगर बेड पे है पर्सन तो उसकी पोजीशन चेंज करनी है दो आवर में। क्यों करना है ऐसा? क्योंकि यहाँ पे बेड सोर होने के चांस होंगे। नेक्स्ट वन है प्रोवाइड सेफ्टी मेजर्स। पर्सन को प्रॉपर सेफ्टी मेजर प्रोवाइड करने, अगर वो बेड पे है तो साइड रेल्स ऊपर रखनी है। क्यों ऐसा रखना है? क्योंकि पर्सन को मीन्स जो है मोबिलिटी कम रहेगी तो क्या होगा, फॉल होने के चांस रहेंगे, गिरने के चांस होंगे, तो सेफ्टी मेजर्स प्रोवाइड करने हैं। नेक्स्ट वन है प्रोवाइड अल्टरनेटिव कम्युनिकेशन मेथड। अगर पर्सन को बोलने में दिक्कत हो रही है तो उसको एक अल्टरनेटिव हमको देना है। उसके लिए लाइक बात बेड के पास में एक स्विच दे देना है ताकि अगर उसको कोई भी ज़रूरत हो तो वो स्विच को दबा सकता है, जिससे हमको पता चल जाएगा वो क्या कहना चाह रहा है, ठीक है। नेक्स्ट वन है speak in normal tone and avoid talking fast fast sorry. जो पर्सन, जो पेशेंट है उससे अगर हम बात करेंगे, जो नर्स है अगर वो बात करेगी तो एक नॉर्मल टोन में बात करनी है, धीरे धीरे बोलना है, तेज नहीं बोलना, उसको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। ओके, नेक्स्ट वन है encourage family members to communicate with patient. जो फैमिली मेम्बर्स है उनको भी बोलना है कि आप पेशेंट से बात करते रहिए ताकि उनको जो है एक नॉर्मल फ्लो उनका बना रहे। नेक्स्ट वन है advice to limited activity. Person को ज़्यादा एक्टिविटी नहीं करनी है, अपनी एक्टिविटी को लिमिट करना है ताकि जो ऑक्सीजन डिमांड कम रहे। ओके, नेक्स्ट वन है educate about medications route dose and technique. जो मेडिकेशंस पर्सन को प्रोवाइड की जा रही है उनके बारे में उसको बताना है ताकि वो सेल्फ ले सके कि कौन से रूट से आपको लेनी है, कौन सी ड्रग लेनी है, कितनी डोज में लेनी है और कैसे लेनी है, ठीक है। तो सब जो है पेशेंट को और फैमिली मेम्बर्स को यहाँ पे समझाना है। ओके, सो ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.